हम भी नेता और विधायक के बच्चे के ऊपर अपना गाड़ी चला देंगे और उसके बाद मुआवजे के लिए पांच लाख रुपया अपना जमीन बेचकर दे देंगे। बड़का लोग क्या समझता है कि उनका बच्चा बच्चा है और हमारा बच्चा बच्चा नहीं है क्या? ये बात वैशाली के उस बाप ने कही है जिसकी बेटे की मृत्यु ट्रक ने कर दी थी। ट्रक उनके ऊपर चढ़ गया था और उसके बाद ट्रक के ड्राइवर ने यह कहा था कि हम 40 रुपया वाला देसी शराब एक ढाबा पर पीकर गाड़ी चला रहे थे। और उसके बाद जदयू के नए नवेले प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा ने कहा था कि यह तो छिटपुट घटना है, होते रहती है। प्रधानमंत्री मोदी ने दो लाख रुपए का ऐलान किया था, बिहार सरकार ने पांच लाख रुपए का ऐलान किया था मृतकों के लिए। और उसके बाद आज एक मृतक के पिताजी ने यह बयान दिया है कि हम भी अपने गाड़ी से किसी नेता और विधायक के बच्चे को कुचल देंगे और उसके बाद अपना जमीन बेचकर उसको पांच लाख रुपया दे देंगे। और वो इतने गुस्से में थे कि उन्होंने कहा कि सरकार किसी के जान का कीमत पांच लाख रुपया लगाती है और उसके बाद प्रशासन इसमें भी लीपा पोती करने में लग जाता है। आपको ये सब सुनकर आश्चर्य नहीं होना चाहिए क्योंकि ये बिहार है जहां छह सात सालों से दारू तो बंद है, लेकिन एक ड्राइवर खुलेआम कहता है कि ढाबा पर बैठकर चालीस रुपया वाला देशी शराब हम पिए थे। और उसके बाद किसी सत्ताधीन पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष कहते हैं कि ये तो छिटपुट घटना है, होते रहती है। अब समझिएगा इस बात को, पांच लाख रुपए बिहार सरकार ने ऐलान किया था वैशाली के मृतकों के लिए, दो लाख रुपए नरेंद्र मोदी ने ऐलान किया था वैशाली के मृतकों के लिए, लेकिन पैसों का खेल सरकार कैसे करती है यही समझाने के लिए आपको हम आए हैं। बहरहाल उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए, मेरा नाम प्रशांत राय है। क्या आप कॉलेज या ऑफिस अपनी बाइक या स्कूटर पर जाते हैं और राइड शेयर करके एक्स्ट्रा पॉकेट मनी कमाना चाहते हैं? अगर हां तो प्ले स्टोर पर जाइए, रैपिडो का कैप्टन ऐप डाउनलोड करिए और वहां पर आपको पूरा प्रोसेस दिया जाएगा वेरिफिकेशन का, आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा, अपना डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करिए और उसके बाद आप प्रति घंटे सौ रुपए के हिसाब से अपना राइड शेयर करके कमा सकते हैं। अब लौटते हैं वैशाली की उस घटना पर। रात को लोग पूजा करने जा रहे थे, एक ट्रक आया और पचास लोगों के ऊपर अपना ट्रक चढ़ा दिया। ट्रक का ड्राइवर नशे में था और उसके बाद सरकार की तरफ से इस बात का ऐलान हुआ कि हम पांच लाख रुपया देंगे। नरेंद्र मोदी की सरकार ने कहा कि हम दो लाख रुपया देंगे और उसके बाद झमेला कैसे हुआ ये समझ लीजिए। मृतक के पिता बता रहे हैं कि हम लोग इंश्योरेंस का जो क्लेम करने जा रहे हैं तो हमें प्रशासन ये कहकर रोक रहा है कि आपको जो पांच लाख रुपए दिया गया है वो इंश्योरेंस का ही है। मतलब ये कि नीतीश कुमार की सरकार ने जो पांच लाख रुपए का ऐलान किया था वो मृतकों को इंश्योरेंस के बदले दिया गया था, ना कि सरकार ने अपने कोष से उनकी मदद की थी। उसके बाद मृतक के पिता कहते हैं कि नरेंद्र मोदी की सरकार ने जिन दो लाख रुपयों का ऐलान किया था वो दो लाख रुपया हम लोगों को अब तक नहीं मिला है। और उसके बाद गुस्से में आए मृतक के पिता कहते हैं कि अगर हमारे बच्चे के जान की कीमत नहीं है तो हम भी किसी नेता के बेटे पर अपना गाड़ी चला देंगे और जमीन बेचकर पांच लाख रुपए का मुआवजा हम उनको दे देंगे।
मृतक के पिता कहते हैं कि बड़े बच्चों, बड़े बाप के बे, बेटों का जान का कीमत है, लेकिन छोटे लोगों के बच्चों का जान का कीमत क्यों नहीं है। आप समझिएगा इस बात को। एक तो वैशाली का वो ट्रक ड्राइवर दारू पीकर गाड़ी चला रहा था, उसके बाद सरकार ने जिन पैसों का ऐलान किया वो पैसे भी उन लोगों को नहीं मिल रहे हैं। इंश्योरेंस का पैसा मिलना चाहिए तो प्रशासन कह रहा है कि जो 5 लाख बिहार सरकार ने दिया है वही इंश्योरेंस का पैसा है, और लोग इन सब बातों में उलझे हुए हैं और उनको समझ नहीं आ रहा है कि सरकार ने उनको कैसे ठग लिया। बाकी ये बिहार है, बिहार में कुछ भी हो सकता है। आपका बच्चा मर जाएगा और सरकार 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख रुपए देकर आपको सल्टा देगी। पैसा मिलेगा तो कहा जाएगा कि ये इंश्योरेंस का पैसा है, आप इंश्योरेंस का क्लेम नहीं कर सकते हैं। नरेंद्र मोदी की सरकार 2 लाख रुपए का ऐलान कर चुकी है, लेकिन अब तक पैसा मिला नहीं है। और वैशाली के वो 8 लोग जो इस दुनिया में नहीं रहे, उनके परिजन ये सोचकर परेशान हैं कि ये कैसी सरकार है, ये कैसी व्यवस्था है जहां के जान की कीमत रुपयों में लगाई गई और रुपया भी नहीं दिया गया। बाकी आपका विचार क्या है कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत राय है, बहुत बहुत धन्यवाद।